नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और मैं हूं आपके साथ श्रुति। अब सरकार जानना चाहती है कि आपने किससे फोन पर बात की, कितना बात की। वहीं आपको बता दें कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अनिवार्य उपयोगकर्ता गोपनीयता दिशा निर्देशों के कथित उल्लंघन और सर्विलांस के सवाल को उठाते हुए सरकार पिछले कुछ महीनों से देश के कई क्षेत्रों से सभी मोबाइल ग्राहकों का कुछ दिनों का कॉल डेटा रिकॉर्ड cdr मांग कर रही है। वही बता दें आपको कि सूत्रों के अनुसार ये असामान्य अनुरोध दूरसंचार विभाग की स्थानीय इकाइयों के माध्यम से दूरसंचार ऑपरेटरों को भेजा गया है। दिल्ली, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, केरल, ओडिशा, मध्य प्रदेश और पंजाब के सर्कल में उपभोक्ताओं के लिए रिकॉर्ड मांगे गए हैं। वहीं नाम गुप्त रखने की शर्त पर telecom ऑपरेटर के एक वरिष्ठ कार्यकारी अधिकारी का कहना है कि ये कई महीनों से हो रहा है, लेकिन जनवरी और फरवरी के दौरान हमने बड़ी संख्या में आने वाले इन अनुरोधों पर ध्यान देना शुरू कर दिया। बीते 12 फरवरी को सभी प्रमुख दूरसंचार ऑपरेटरों का प्रतिनिधित्व करने वाले cellular operators association of India यानी कि COAI ने दूरसंचार विभाग के सचिव अंशु प्रकाश को एक शिकायत में इन अनुरोधों को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। अंशु प्रकाश को भेजे गए अपने नोट में विशिष्ट मार्गों या क्षेत्रों के लिए मांगी गई cdr सर्विलांस के आरोपों को जन्म दे सकती है। विशेष रूप से दिल्ली जैसे राज्य में जहां कई वीवीआईपी जोन हैं और यहां मंत्रियों, सांसदों, न्यायाधीशों आदि के निवास और कार्यालय हैं। COAI ने अपनी शिकायत में कहा है कि अपने अनुरोधों में डीओटी इकाइयों ने इन cdr की आवश्यकता के लिए न तो इच्छित उद्देश्य और न ही ग्राहकों की पहचान का उल्लेख किया है, जो गोपनीयता मानदंडों का उल्लंघन है। ऑपरेटरों के साथ दूरसंचार विभाग के लाइसेंस समझौते के क्लॉज नंबर उनतालीस दशमलव दो शून्य के तहत कम से कम एक साल की जांच के लिए लाइसेंसकर्ता यानी कि दूरसंचार विभाग द्वारा cdr और आईपी डिटेल रिकॉर्ड्स यानी कि आईपीडीआर को संरक्षित करना होता है। वहीं लाइसेंसकर्ता इन रिकॉर्ड्स के संबंध में समय-समय पर निर्देश जारी कर सकता है। लाइसेंस शर्त ये भी बताती है कि मोबाइल कंपनियों द्वारा cdr कानून प्रवर्तन एजेंसियों और विभिन्न अदालतों को उनके विशिष्ट अनुरोधों या निर्देशों पर प्रदान किया जाता है, जिसके लिए एक निर्धारित प्रोटोकॉल है।
जी हाँ, बता दें आपको कि इसके अलावा साल 2013 में राज्यसभा में विपक्ष के तत्कालीन नेता अरुण जेटली सहित कई राजनेताओं की cdr के लिए अनाधिकृत पहुंच को लेकर हंगामे के बाद यूपीए सरकार ने कॉल रिकॉर्ड प्राप्त करने के लिए दिशा निर्देशों को कड़ा करने का फैसला किया था। बताते चले कि गृह सचिव की मंजूरी के बाद उसी वर्ष जारी किए गए नए दिशा निर्देशों के तहत केवल दूरसंचार अधीक्षक एसपी और उससे ऊपर के अधिकारियों को दूरसंचार ऑपरेटरों से इस तरह के विवरण की मांग करने के लिए अधिकृत किया गया था। इसके अलावा एसपी को हर महीने प्राप्त होने वाले cdr के बारे में जिला मजिस्ट्रेट यानी कि डीएम को एक अनिवार्य घोषणा देने का प्रावधान किया गया था। हालांकि हालिया अनुरोध इनमें से किसी भी दिशा निर्देश के अनुरूप नहीं है। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के एक पूर्व अध्यक्ष ने कहा, ये बहुत असामान्य है। एक बार जब उनके पास एक डेटाबेस होता है तो वे उस डेटाबेस का इस्तेमाल ये पता लगाने के लिए कर सकते हैं कि किसने किससे बात की। cdr रिकॉर्ड मांगने के लिए कोई कारण होना चाहिए और इस कारण के बिना ये एक मनमानी कार्रवाई और निजता के अधिकार का उल्लंघन है। वहीं कुछ कंपनियों के कार्यकारी अधिकारियों ने इसे कॉल ड्रॉप स्थिति का पता लगाने के लिए संभावना जताई। हालांकि एक अधिकारी ने कहा कि अगर cdr रिकॉर्ड मांगने का ये कारण है तो उन्हें ऑपरेटर्स को इसके बारे में बताना चाहिए। वहीं आपको बताते चले कि प्रकाश को भेजे गए अपने पत्र में सीओएआई ने कहा कि दूरसंचार विभाग की स्थानीय इकाइयों ने मासिक आधार पर कुछ खास तरीकों के cdr मांगे थे। आंध्र प्रदेश यानी कि महीने का पहला और पांचवा दिन, दिल्ली में अठारहवां दिन, हरियाणा में इक्यासीवां दिन, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल, उत्तर प्रदेश और जम्मू कश्मीर पिछले महीने का आखिरी दिन, केरल और ओडिशा पंद्रहवां दिन, मध्य प्रदेश और पंजाब पिछले महीने का आखिरी दिन और चालू महीने का पहला दिन। इसके अलावा दूरसंचार विभाग की स्थानीय इकाइयों ने दो, तीन और चार फरवरी को दिल्ली सर्कल के cdr विवरण मांगे थे। अब अगर बात की जाए जहां पर सरकार मांग कर रही है कि आप किससे बात करते हैं, कितनी देर तक बात करते हैं, इन तमाम जानकारी यानी कि कॉल रिकॉर्ड्स की अगर बात करें तो ये एक तरह से निजता का उल्लंघन होता है, जहां पर प्राइवेसी, आपके प्राइवेसी पर छेड़ छेड़छाड़ किया जाता है। वहीं अब जब सर, जबकि सरकार इसकी मांग कर रही है, इसको लेकर बता दें आपको कि कई तरह परेशानी भी आ सकती है। अब इस पूरी जानकारी पर, इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। जी हाँ, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाया जा सके। शुक्रिया।